सभी दोस्तों को एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों लेकर आया हूँ bina pyaj lahsun ke bhutte ka pulao, sweet corn pulao बनाने वाला हूँ दोस्तों, जो कि आपको बिना प्याज लहसुन के एकदम खिला खिला कैसे बनाना है और स्वादिष्ट बनने वाला है दोस्तों, एकदम हेल्दी, बहुत आसान तरीके से दोस्तों ये बनने वाला है। वीडियो में बने रहिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ले लिया हूँ कॉर्न, दो कॉर्न, और उसके बाद दोस्तों इसके हम दाने निकाल लेंगे। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर ले लिया हूँ एक कप चावल। तो ये घर का जो हम रोज़ चावल खाते हैं उसी को मैं ले लिया हूँ। आप यहाँ पर बासमती चावल ले सकते हैं। तो इसको मैं दो बार पानी से अच्छे से धोकर रख लूँगा। इसके बाद मैंने यहाँ पर ले लिया हूँ कुकर, और इस कुकर में दोस्तों एक चम्मच भर के देसी घी ऐड करेंगे। इसके बाद आधा चम्मच जीरा ऐड कर देंगे और इसके बाद मैं यहाँ पर ऐड करूँगा दोस्तों एक चक्र फूल। इसके बाद दो हरी इलायची ऐड करूँगा और इसके बाद दोस्तों एक बड़ी इलायची, मतलब काली वाली इलायची, और दो टुकड़ा दालचीनी ऐड करूँगा। इसी के साथ दोस्तों मैं यहाँ पर ऐड करूँगा ब्लैक पेपर आधा चम्मच और दो तेज पत्ता ऐड करूँगा। इसी के साथ मैं यहाँ पर आठ काजू ऐड किया हूँ दोस्तों, और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से एक मिनट तक मिक्स कर लेंगे ताकि जो हम खड़े मसाले ऐड किए हैं उसका स्वाद आ जाए। फिर इसके बाद हम एक गाजर चॉप करके ऐड करेंगे और आधी कटोरी मैं यहाँ पर बीन्स चॉप करके ऐड किया हूँ और दो शिमला मिर्च इस तरीके से मैं कट करके ऐड किया हूँ। इसके बाद दोस्तों स्वीट कॉर्न ऐड करना है एक कटोरी। इसके बाद दोस्तों कड़ी पत्ता ऐड करना है पाँच से छः, और सब चीज़ को दोस्तों अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो दो तीन मिनट तक दोस्तों उसको मिक्स करते रहना है। फिर इसके बाद दोस्तों जो हम चावल को भिगो कर रखे थे उसको ऐड करेंगे। चावल को ऐड करने के बाद अब हम सब चीज़ को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद दोस्तों अब बारी है इसमें पानी ऐड करने की। तो एक कप यहाँ पर चावल था, नॉर्मल चावल था, और इसमें दोस्तों मैं यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी ऐड करूँगा और एक चम्मच नमक ऐड करूँगा और चॉप करके मैं धनिया ऐड करूँगा। इसी के साथ मैं यहाँ पर तीन हरी मिर्च ऐड करूँगा दोस्तों। इसके बाद हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये बहुत ही सिंपल टेस्टी दोस्तों हमारा ये पुलाव बनने वाला है बिना प्याज लहसुन के। तो अब हम कैप लगा देंगे और यहाँ पर दो सीटी बजने तक दोस्तों इस पुलाव को पका लेना है। फिर इसके बाद दोस्तों कुकर ठंडा होने देंगे और कैप को निकाल करके देखेंगे तो देखिए दोस्तों कितना बढ़िया चावल एकदम दानेदार दिख रहा है, मतलब खड़ा एकदम चावल दिख रहा है। ये देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कितना बढ़िया खिला खिला ये चावल मतलब पुलाव बना हुआ है बिना प्याज लहसुन के। इस तरीके से दोस्तों आप बनाइए, बहुत ही टेस्टी और सिंपल था दोस्तों ये बनता है, खाने में बहुत ही लाजवाब दोस्तों। दोस्तों अगर आपको ये बिना प्याज लहसुन के bhutte ka pulao का वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हम ऐसा वीडियो लाते रहते हैं। तो मिलते हैं फिर दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।